Hello everyone, welcome to my YouTube channel MK Plus Point. आज की इस वीडियो लेक्चर में आपको कुछ इंडेक्स प्रॉपर्टी जो बचा हुआ है उसके बारे में हम बताएंगे। इसके बाद जो है आपका सॉइल मैकेनिक्स का तीसरा मॉड्यूल समाप्त हो जाएगा। इसके पहले हम आपको पांच इंडेक्स प्रॉपर्टी के बारे में बता चुके हैं। अगर जो आप अभी तक उन सभी इंडेक्स प्रॉपर्टी को नहीं जानते हैं तो आप मेरा वीडियो जो इंडेक्स प्रॉपर्टी से रिलेटेड है उसको जरूर देखें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज के वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। यहाँ जो अगला इंडेक्स प्रॉपर्टी है सेंसिटिविटी। तो यहाँ सेंसिटिविटी को बताने से पहले आपको अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में हम बताए हैं, क्योंकि सेंसिटिविटी में आपका जो है अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ का भी यूज है, इसलिए आपको सेंसिटिविटी से पहले अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ क्या है इसके बारे में आपको बताते हैं। तो इसका क्या Definition है कि unconfined compressive strength is defined as the load per unit at which an unconfined prismatic or cylindrical specimen of a standard dimension of a soil fails in simple compression test. यानी कि इसमें क्या किया जाता है, मिट्टी का एक सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन बनाया जाता है। उसके बाद क्या सिंपल कंप्रेशन टेस्ट में अगर जो जिस लोड पर ये जो आपका स्पेसिमेन फेल कर जाता है उस लोड को ही क्या बोला जाता है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। यहाँ अनकन्फाइंड कहने का मतलब क्या है, यहाँ जो सराउंडिंग प्रेशर जो रहेगा उसका इफेक्ट पड़ना चाहिए। यहाँ जो हम स्पेसिमेन बनाएंगे किसी कंटेनर में नहीं रखेंगे, ऐसी खुला जो आपका वायुमंडल है उसमें में ही रख के आपको क्या करना है, सिंपल कंप्रेशन टेस्ट करना है। अगर जो उस सिंपल कंप्रेशन टेस्ट में जिस लोड पर वो जो है आपका स्ट्रक्चर फेल कर जाता है उस लोड को ही क्या बोला जाता है, unconfined compressive strength. Unconfined compressive strength को जिस मशीन में चेक किया जाता है वो मशीन आपको हम दिखाते हैं। यहाँ देखिए क्या है, एक सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन सॉइल का, जिसको क्या सिंपल कंप्रेशन मशीन के अंदर रखा गया और ऊपर से इस पर क्या पड़ रहा है, लोड पड़ रहा है। जिस लोड पर यह स्ट्रक्चर जो है फेल कर जाता है उस लोड को ही क्या बोला जाता है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। तो अब हम समझ रहे हैं कि आपको अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ देखिए याद रखना है कि it is related to consistency of clay, यानी कि अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो होता है कंसिस्टेंसी ऑफ क्ले से क्या है, रिलेटेड है। इसका unit kilo newton per metre square. अब चूंकि ये क्या है, कंसिस्टेंसी ऑफ क्ले से रिलेटेड है, इसलिए क्यू यू के मान पर क्या है, कंसिस्टेंसी का टाइप्स क्या करेगा, चेंज होगा। तो यहाँ देखिए आपको कुछ कंसिस्टेंसी ऑफ क्ले जो है वो क्या है, डिवाइड हुआ है किसके बेसिस पर, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बेसिस पर। इधर देखिए क्यू यू जिसको क्या बोलते हैं, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, इसका यूनिट होता है किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब इसका मान इधर वेरी कर रहा है तो इधर भी इसका क्या है, कंसिस्टेंसी ऑफ क्ले क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। यहाँ देखिए अगर जो क्यू यू का मान लेस देन 25 है तो उसका कंसिस्टेंसी किस प्रकार का होगा, वेरी सॉफ्ट होगा। अगर जो 20 से 50 के बीच में है तो सॉफ्ट होगा। अगर जो 50 से 100 के बीच में है तो मीडियम होगा। अगर जो 100 से 200 के बीच में है तो उसका कंसिस्टेंसी स्टिफ होगा। उसके बाद अगर जो 200 से 400 के बीच में है तो वेरी स्टिफ होगा। अगर जो ग्रेटर देन 400 होता है तो उसका कंसिस्टेंसी हार्ड होगा। यानी कि यहाँ पर हम क्या किए हैं, क्ले का जो कंसिस्टेंसी है क्यू यू के आधार पर क्या है, क्लासीफाई किया गया है। क्यू यू कहने का मतलब क्या है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। तो यहाँ अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ क्या है इसके बारे में आपको समझा दें। यानी यहाँ अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ में सिर्फ आपको क्या ध्यान रखना है कि इसमें एक स्टैंडर्ड डायमेंशन का सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन बनाते हैं और उस स्पेसिमेन को सिंपल कंप्रेशन टेस्ट करते हैं सिंपल कंप्रेशन मशीन में, और वह जिस लोड पर वह स्ट्रक्चर फेल कर जाता है उस लोड को क्या बोला जाता है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। यहाँ अनकन्फाइंड कहने का मतलब है कि सराउंडिंग जो प्रेशर रहेगा उसका इफेक्ट पड़ सकता है। इसको जो है किसी कंटेनर में नहीं रखना, इसको खुला वायुमंडल में, खुला एटमोस्फेयर में रखकर ही सिंपल कंप्रेशन टेस्ट आपको चेक करना है। जिस लोड पर यह स्ट्रक्चर आपका क्या कर जाता है, फेल कर जाता है, टूट जाता है, वही जो होगा उस सॉइल का हो जाएगा अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। उसके बाद क्या किए हैं कि क्यू यू के आधार पर कंसिस्टेंसी ऑफ क्ले को क्या किया गया है, यहाँ बांटा गया है। अब देखिए अगला जो index property है आपका sensitivity है। अब sensitivity क्या है इसके बारे में पहले हम Definition इसका देते हैं। इसका Definition क्या है, sensitivity is a measurement of loss in strength of soil as a result of remoulding, it is denoted by S T. Sensitivity को एस टी से डिनोट करते हैं। और इसका Definition क्या बोले हैं कि measurement of loss in strength, यानी कि क्या है, ये एक पैरामीटर है जिसके हेल्प से लॉस इन स्ट्रेंथ को क्या किया जाता है, बताया जाता है। लेकिन कब लॉस ऑफ स्ट्रेंथ होगा, जब कोई सॉइल आपका अनडिस्टर्ब कंडीशन में है, अगर जो उसको हम रिमोल्ड करते हैं तो वहां जो स्ट्रेंथ का लॉस होता है उस स्ट्रेंथ को sensitivity के हेल्प से क्या करते हैं, निकाला जाता है। अब देखिए sensitivity को निकालने के लिए आपको जो है ये Formula याद रखना है। Sensitivity बराबर क्या हुआ, क्यू यू, क्यू यू का मतलब क्या हो गया, unconfined compressive strength, Q U at undisturb condition और Q U at remoulded condition. यानी कि अनडिस्टर्ब कंडीशन में कोई सॉइल है उसका सबसे पहले हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे क्यू यू। उसके बाद उसको जब रिमोल्ड करते हैं तो रिमोल्ड करने के बाद उसका जो कंप्रेशन स्ट्रेंथ रहेगा उसको निकाल लेंगे और दोनों का अगर जो रेशियो कर देंगे तो वह जो वैल्यू आएगा आपका sensitivity को बताएगा। अब देखिए इसी Formula को Definition के रूप में लिखे हैं, यानी कि that means sensitivity को दूसरे टर्म में भी हम डिफाइन कर सकते हैं। यहाँ क्या है, ratio of unconfined compressive strength of an undisturbed Specimen of the soil to the unconfined compressive strength of a specimen of the same soil after remoulding at unaltered water content. यानी वाटर कंटेंट को कांस्टेंट रखकर यहाँ जो रेशियो किसका लेंगे, अनडिस्टर्ब कंडीशन में सॉइल जो है उसका क्यू यू निकालेंगे और जो रिमोल्डिंग कंडीशन में आपका जो सॉइल है उसका क्यू यू निकालेंगे और दोनों का जो रेशियो आएगा वही आपका हो जाएगा सेंसिटिविटी। यहाँ देखिए अनकन्फाइंड के बारे में हम आपको बता दिए क्या है, बंधन मुक्त, यहाँ सराउंडिंग प्रेशर पड़ सकता है। यहाँ जो याद रखना है कि सॉइल का जो स्पेसिमेन रहेगा ना वो सिलेंड्रिकल रहेगा और इसका जो डायमेंशन रहता है स्टैंडर्ड रहता है। इसमें जो मान के चलते हैं इसका लेंथ है और इसका जो डायमीटर है, तो दोनों का जो रेशियो होता है टू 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 पॉइंट फाइव के बीच में लाई करता है। इसका एक स्टैंडर्ड डायमेंशन होता है। इसी सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन को क्या करते हैं, सिंपल कंप्रेशन मशीन में रखते हैं और जिस लोड पर या जो स्ट्रक्चर क्या है फेल कर जाता है उस लोड को क्या बोला जाता है, अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। अब बताए हैं आपको अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ क्या होता है। उसके बाद आपको सेंसिटिविटी में भी अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ का यूज हुआ, इसलिए आपको अनकन्फाइंड कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में आपको नॉलेज रहना चाहिए, तब आपको जो है सेंसिटिविटी का भी मान आप निकाल सकते हैं। अब यहाँ देखिए आपको बताएं अनडिस्टर्ब कंडीशन। अनडिस्टर्ब कंडीशन करने का मतलब क्या है, मान लेते हैं कि आपका जो क्या है यहाँ सॉइल आपका रखा हुआ, अगर जो इस सॉइल को आप यहाँ से निकाल कर आप कहीं दूसरे जगह ले जाते हैं, मान के लेते हैं दूसरा कंटेनर में इस सॉइल को क्या करते हैं रखते हैं, तो यहाँ कुछ ना कुछ स्ट्रेंथ का लॉस होता है और यही जो स्ट्रेंथ का लॉस होता है वही कौन बताता है आपका सेंसिटिविटी, यानी कि सेंसिटिविटी आपका जो है लॉस इन स्ट्रेंथ को बताता है, जिसको एस डी से सूचित करते हैं। और एस डी बराबर क्या बताता है कि unconfined compressive strength at undisturb condition और Q U at remoulding condition, यानी कि ये जो हो गया आपका अनडिस्टर्ब कंडीशन में हो गया, ये आपका जो हो गया रिमोल्डिंग कंडीशन में हो गया। दोनों का क्या करेंगे निकालेंगे, यहाँ पर क्यू यू इसमें भी क्यू यू निकालेंगे, क्यू यू को ऊपर और इस क्यू यू को नीचे रखेंगे और यही जो रेशियो आएगा आपका हो जाएगा सेंसिटिविटी। यानी कि सेंसिटिविटी के बारे में आपको अब अच्छा से समझ में आ गया होगा सेंसिटिविटी का फिजिकल मीनिंग क्या होता है। अब देखिए यहाँ क्या है, based on value of sensitivity natural clay deposit are grouped as following. अब नेचुरल जो क्ले डिपॉजिट होता है उसको सेंसिटिविटी के वैल्यू पर क्या करते हैं, उसको ग्रुप कर सकते हैं, उसको बांट सकते हैं। इधर जो लिखे हैं हम सेंसिटिविटी के मान लिखे हैं, इधर जो है क्लासिफिकेशन और उस सेंसिटिविटी पर स्ट्रक्चर क्या होगा सॉइल का इधर हम लिखे हैं। अगर जो सेंसिटिविटी का मान वन होता है तो ये इनसेंसिटिव होता है, इसका कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है, क्योंकि इनसेंसिटिव कोई सॉइल हो ही नहीं सकता है, कुछ ना कुछ सेंसिटिविटी उसमें रहेगा ही। अगर जो इनसेंसिटिविटी है तो उसका कोई स्ट्रक्चर नहीं हो सकता है। और जो टू से फोर के बीच में रहता है तो उसको नॉर्मल और लेस सेंसिटिव सॉइल कहा जाता है और इसका जो स्ट्रक्चर होता है हनी कॉम स्ट्रक्चर होता है। अगर जो सेंसिटिविटी का मान फोर से एट के बीच में है तो ये क्लासिफिकेशन किस प्रकार से कर सकते हैं, सेंसिटिव सॉइल है। इसका जो स्ट्रक्चर होता है फ्लोक्यूलेंट और हनीकॉम्ब दोनों हो सकता है। अगर जो सेंसिटिविटी का मान एट से सिक्सटीन के बीच में है तो ये एक्स्ट्रा सेंसिटिव होता है, इसका जो स्ट्रक्चर फ्लोक्यूलेंट होता है। अगर जो सेंसिटिविटी का मान ग्रेटर देन सिक्सटीन होता है तो ये क्यूक होता है, ये अनस्टेबल होता है, यानी कि इसका कोई स्ट्रक्चर बन ही नहीं सकता अगर जो मोर सेंसिटिव रहेगा तो। यानी कि कह सकते हैं कि जितना ज़्यादा सेंसिटिविटी रहेगा सॉइल का उतना हानि हो जाएगा आपको उस सॉइल को स्ट्रक्चर में यूज करने के लिए। यानी कि जितना कम आपका सॉइल सेंसिटिव है उतना ही आपके लिए क्या है, बेनिफिट है। और जो ज़्यादा सेंसिटिव रहेगा उसको आप कोई स्ट्रक्चर में ढाल ही नहीं सकते हैं, और जब कोई स्ट्रक्चर में ढाल ही नहीं सकते तो आपके लिए क्या होगा, अनयूजुअल सॉइल हो जाएगा। यानी कि यहाँ ध्यान आपको रखना है कि सेंसिटिविटी जितना कम रहेगा सॉइल उतना बढ़िया रहेगा, जितना ज़्यादा सेंसिटिविटी रहेगा सॉइल उतना ही क्या रहेगा आपके लिए अनयूजुअल रहेगा। नीचे लिखें आपको नोट में कि sensitivity represent degree of disturbance achieved on remoulding, यानी कि रिमोल्डिंग करने के बाद जो डिग्री ऑफ डिस्टर्बेंस होता है वो कौन बताता है, सेंसिटिविटी। उसके बाद देखिए अगला जो index property है thixotropy. अब thixotropy क्या है उसके बारे में यहाँ सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं। It is that property of soil due to which loss in shear strength due to remoulding at unaltered moisture content may be regained. यहाँ ध्यान रखना है अनअल्टर मॉइस्चर कंटेंट, यानी कि मॉइस्चर कंटेंट क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, और उस कंडीशन पर आपका जो स्ट्रेंथ लॉस हुआ और जिस प्रॉपर्टी के द्वारा उस स्ट्रेंथ को रिगेन किया जाता है उस प्रॉपर्टी को ही क्या बोलते हैं, thixotropy. यानी कह सकते हैं कि जब अनडिस्टर्ब कंडीशन में कोई सॉइल रहता है, अगर उसको रिमोल्ड करते हैं तो जो स्ट्रेंथ का लॉस होता है वही स्ट्रेंथ को रिगेन करने वाला जो प्रॉपर्टी होता है उसको क्या बोलते हैं, thixotropy. अब देखिए यहाँ आपको शियर स्ट्रेंथ और टाइम के बीच में एक ग्राफ बताए हैं। इस ग्राफ में क्या बता रहा है कि शुरू में जो था सॉइल का आपका ओरिजिनल शियर स्ट्रेंथ इतना था, लेकिन जब इसको हम क्या किए हैं, रिमोल्ड किए हैं, तो जब ये हार्ड होता है तो कुछ ना कुछ आपका स्ट्रेंथ क्या करता है, लॉस कर जाता है। यहाँ आर से हुआ रिमोल्डिंग, एस से हुआ हार्डनिंग। हार्डनिंग का मतलब होता है कि समय के साथ ये अपना जो है शियर स्ट्रेंथ को रिगेन करता है, उसी को हम क्या किए ग्राफ में दर्शाए हैं। यहाँ आर फोर क्या है, रिमोल्डिंग, एच फोर है हार्डनिंग। नोट में यहाँ कुछ बात याद रखना है कि cohesive soil have greater thixotropy than cohesionless soil, यानी कि कोहेसिव जो सॉइल रहता है उसका thixotropy क्या होता है, ज्यादा होता है, किससे, कोहेशनलेस सॉइल से। उसके बाद एक चीज और याद रखना है कि higher the sensitivity larger the thixotropic hardening, यानी कि जिस सॉइल का सेंसिटिविटी ज्यादा रहेगा उसका थिक्सोट्रोपिक हार्डनिंग क्या रहेगा, लार्ज रहेगा। इसके बाद देखिए अगला जो index property है एक्टिविटी। अब एक्टिविटी क्या है इसको डिफाइन करने से पहले आपको कुछ बातें बताते हैं, तब आपको एक्टिविटी को डिफाइन करेंगे तो अच्छे तरह से आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ लिखें कि the amount of absorbed water in a soil is greaterly influenced by the amount of clay that is present in soil, यानी कि किसी सॉइल में जो वाटर प्रेजेंट रहता है, यहाँ सॉइल जो यूज हो रहा है आपका क्ले हो रहा है, एक्टिविटी क्ले सॉइल के लिए ही वैलिड है। तो वही चीज लिखे हैं कि amount of absorb water in soil, एक सॉइल में जो एब्जॉर्ब वाटर है वो ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड होता है किससे, the amount of clay that is present in soil, उस सॉइल में जो क्ले आपका प्रेजेंट है उससे। उसके बाद आगे क्या लिखे हैं, plasticity index of a soil is function of both the type of clay mineral and the amount of clay mineral present in soil. यानी कि प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो होता है दो चीज का क्या होता है, फंक्शन होता है। वो फंक्शन कौन कौन है कि किस प्रकार का आपका मिनरल उसमें प्रेजेंट है और किस अमाउंट में क्ले मिनरल क्या है प्रेजेंट है, दोनों का फंक्शन होता है कौन, प्लास्टिसिटी इंडेक्स। अब देखिए क्या Skempton observe that IP is directly proportional to percentage of clay size particle by weight. Skempton नामक का एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने ऑब्जर्व किए हैं कि आईपी का जो है मान वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है percentage of clay size particle by weight, यानी कि किसी भी सॉइल में कितना परसेंट क्ले पार्टिकल प्रेजेंट है किसके टर्म में, वेट के टर्म में, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कौन, आईपी। अब देखिए यहाँ पर आईपी जो होता है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है, तो यहाँ आपको बताते हैं कि स्केम्पटन वैज्ञानिक के अनुसार क्या है कि आईपी जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है परसेंटेज सी। परसेंटेज सी कहने का मतलब हुआ percentage of clay particle present in soil by weight. अब देखिए यहाँ अगर जो यहाँ पर आपको क्या है, आपको प्रोपोर्शनल जब हटाते हैं तो एक टर्म आता है, पैरामीटर आता है। अब देखिए एसी बराबर क्या हो जाएगा, आईपी बटे परसेंटेज सी। परसेंटेज सी क्या है आपको हम बताएं, इसलिए एसी बराबर जो हो जाता है आईपी बटे परसेंटेज सी। अब देखिए इसी Formula को आपको यहाँ लिखा गया है। अब देखिए क्या है, on the basis of this, अब इस बेसिस पर, इस बेसिस पर ही defined a soil parameter which is called activity. अब वह जो बेसिस था उसी पर स्केम्पटन नामक जो वैज्ञानिक थे एक पैरामीटर को डिफाइन किए जिसको एक्टिविटी कहते हैं। अब देखिए एक्टिविटी ऑफ क्ले हो जाएगा क्या, plasticity index by percentage of particle finer than two micron by weight. वही बताएं परसेंटेज सी का मतलब क्ले पार्टिकल, यानी कि जिसका क्या है आपका साइज होता है टू माइक्रोन से छोटा, वही जो परसेंटेज आपका प्रेजेंट रहेगा सॉइल में उसी को नीचे में लिखना है, तब यह जो वैल्यू आ जाएगा आपका एक्टिविटी का आ जाएगा। याद रखना है कि एक्टिविटी को ऐसी से सूचित करते हैं, यानी एक्टिविटी बराबर क्या हो जाएगा आईपी बटे परसेंटेज सी। वेयर परसेंटेज सी क्या है उसको हम लिख दिए हैं कि percentage of particle which are of clay size, जो क्ले साइज का आपका पार्टिकल प्रेजेंट रहेगा सॉइल में बाई वेट उसका मान ले लेना कि कितना परसेंट है। उसके बाद इस चीज को क्या बोल सकते हैं, स्मॉलर देन टू माइक्रोन। ऐसे भी आप जानते हैं क्ले जो सॉइल होता है उसका पार्टिकल क्या होता है, टू माइक्रोन से छोटा होता है। अब एक्टिविटी के आधार पर जो क्ले का जो है उसको क्लासिफिकेशन किया गया है कि एक्टिविटी अगर जो लेस देन रहेगा 0.75 तो इसका कंसिस्टेंसी क्या होता है, इनएक्टिव होता है। अगर जो एक्टिविटी का मान 0.75 से 1.25 के बीच में तो इसका कंसिस्टेंसी क्या होगा, नॉर्मल होगा। वही अगर जो एसी का मान ग्रेटर देन 1.25 रहेगा तो उसका कंसिस्टेंसी क्या होगा, एक्टिव होगा। यहाँ जो है आपको ये रिजल्ट आपको याद रखना है, क्योंकि ये सब जो आपको ऑब्जेक्टिव में देकर कहीं कंफ्यूजन में डालेगा तो कंफ्यूजन नहीं होना, इसलिए आपको जो ये रिजल्ट आपको बताएं ये आपको याद रहना चाहिए। अब देखिए नोट में भी कुछ बातें लिखे हैं कि higher the value of activity more will be its compressibility and represent more change in volume due to moisture variation. यहाँ क्या कर रहे हैं कि जिस सॉइल का एक्टिविटी क्या रहता है, ज्यादा रहता है, वो ज्यादा कंप्रेसिबल रहता है, उसको ज्यादा कंप्रेस कर सकते हैं and represent more change in volume due to moisture variation. अगर जो मॉइस्चर को हम क्या करते हैं, वेरी कराते हैं, तो चेंज इन वॉल्यूम को देखने के लिए आपको वहाँ बहुत ज्यादा मिलेगा। Hence higher active soil not preferred for foundation work. अब चूंकि क्या है, अगर अब यहाँ क्या है, वॉल्यूम चेंज अगर जो देखने के लिए मिल रहा है तो क्या है आपके लिए वो हानि, वो स्ट्रक्चर कभी भी सेटल कर सकता है। इसलिए यहाँ लिखें कि high active soil not preferred for foundation work. Foundation work के लिए जो हाई एक्टिव सॉइल रहेगा उसको प्रीफर्ड नहीं किया जा सकता है। इसलिए याद रखना है कि फाउंडेशन वर्क के लिए जो हाई एक्टिव सॉइल रहेगा उसको प्रीफर्ड नहीं किया जाता। अब देखिए यहाँ आपको तीन क्ले मिनरल लिखे हैं, जो पहला क्या है क्यूलोनाइट, उसके बाद इलाइट, उसके बाद माउंट मोरिलोनाइट। इन तीनों का एक्टिविटी का मान कितना होता है उसके बारे में हम लिखे हैं। ये सब जो है आपको जब हम क्ले मिनरलोलॉजी चैप्टर बताएंगे वहां पर आपको ये सब समझ में आ जाएगा। लेकिन यहाँ आपको सिर्फ याद रखना है कि क्योलोनाइट का एक्टिविटी कितना होता है 0.38, इलाइट का कितना होता है 0.9 और माउंट मोरिलोनाइट का 7.2 होता है। यानी इसका जो वैल्यू होता है इन दोनों के बीच में लाई करता है। यहाँ तीनों क्या है, क्योलोनाइट, इलाइट, माउंटमोरिलोनाइट क्या है, ये क्ले का मिनरल है। इसके बारे में जब हम क्ले मिनरल चैप्टर बताएंगे वहां आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ जो एक्टिविटी क्या है आपको यहाँ हम समझा दें, इसलिए आपको कंफ्यूज नहीं करना है। एक्टिविटी हो या सेंसिटिविटी हो या thixotropy हो या unconfined compressive strength हो, इसके बारे में आपको कंफ्यूजन नहीं करना है। आपको फिजिकली टोटल चीज के बारे में अच्छे से हम समझाए हैं। अब देखिए इसके बाद अगला जो index property है कोलेप्सिबिलिटी है। कोलेप्सिबिलिटी क्या है उसके पहले आपको हम कोलेप्सिबल सॉइल बताते हैं कि कोलेप्सिबल सॉइल किसको कहते हैं। तो इसका Definition क्या लिखें कि that soil which show large decrease in volume with increase in water content at same pressure are treated as collapsible soil. यानी कि यहाँ पर क्या है, सेम प्रेशर, प्रेशर को चेंज नहीं करना है। अगर जो सॉइल में हम वाटर कंटेंट का वॉल्यूम क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, अगर जो हम देख रहे हैं कि लार्ज अमाउंट में डिक्रीज इन वॉल्यूम हो रहा है, तब उस प्रकार के जो सॉइल रहेगा उसको क्या बोलेंगे, कोलेप्सिबल सॉइल। इस सॉइल में आपको एक ही चीज ध्यान रखना है कि सेम प्रेशर, प्रेशर आपको क्या है चेंज नहीं करना है, सिर्फ क्या चेंज करना है, वाटर कंटेंट का। अगर जो वाटर कंटेंट का मान हम चेंज कर रहे हैं तो हाँ decrease in volume large amount में देखने के लिए मिल रहा है, तो इस प्रकार के जो सॉइल रहता है उसको क्या बोलते हैं, कोलेप्सिबल सॉइल। एग्जाम्पल में आपको लिखे हैं लूज सॉइल। लूज सॉइल जो है आपका कोलेप्स सॉइल का एक एग्जाम्पल है। उसके बाद देखिए कोलेप्स पोटेंशियल क्या है इसके बारे में बताते हैं।
कि ratio of change in volume of soil with increase in water content to its original volume termed as collapse potential. यानी कि जो वॉल्यूम में चेंज हुआ किसके कारण, इंक्रीज इन वाटर कंटेंट, वो और ओरिजिनल जो इसका वॉल्यूम था दोनों का रेशियो जो होता है आपका कोलैप्स पोटेंशियल कहलाता है। कोलैप्स पोटेंशियल को सीपी से लिखते हैं, इसलिए कोलैप्स पोटेंशियल सीपी बराबर क्या हो जाएगा, डेल्टा वी बटे वी नोट। यहाँ डेल्टा वी क्या है, जब वाटर कंटेंट का मान हम चेंज किए हैं, बढ़ाए हैं, तो वहाँ वॉल्यूम का जो चेंज कितना हुआ उसको ऊपर लिखें और इनिशियली वाटर कंटेंट बढ़ाने से पहले जो उसका वॉल्यूम था उसको नीचे रखें। अब ये जो रेशियो आएगा आपका कोलैप्स पोटेंशियल कहलाएगा। अब देखिए relation between settlement void ratio with collapse potential. अब कोलैप्स पोटेंशियल के साथ सेटलमेंट और वॉइड रेशियो का क्या रिलेशन है उसके बारे में हम यहाँ लिखे हैं। सीपी मतलब कोलैप्स पोटेंशियल, सीपी बराबर क्या है, डेल्टा वी बटे वी नोट, ये यहाँ से आया। उसके बाद डेल्टा एच बटे एच नोट, यहाँ क्या है, एच का मतलब होता है सेटलमेंट। यहाँ क्या है, डेल्टा ई बटे वन प्लस ई नोट, यहाँ ई क्या है, वॉइड रेशियो। ये दोनों जो आपको यहाँ सिर्फ याद रखना है, जब हम कंप्रेसिबिलिटी चैप्टर बताएंगे तो वहाँ ये कैसे आया इसके बारे में हम वहाँ बताएंगे। तो ये आपका जो क्या है कुछ रिलेशन था वो उसको आप याद रखिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव के रूप में कभी भी कहीं दे सकता है तो उसमें कंफ्यूजन नहीं करना है। अब देखिए आपको कोलेप्सिबिलिटी क्या होता है उसके बारे में यहाँ बताते हैं। यहाँ लिखें collapsibility of soil is analysed in term of a parameter termed as collapse potential. जिस टर्म में इसको क्या किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, वो क्या होता है, कोलैप्स पोटेंशियल। इसलिए आपको कोलैप्सिबिलिटी से पहले कोलैप्स पोटेंशियल के बारे में बताए हैं। यानी कि कोलैप्स पोटेंशियल जो होता है उस टर्म को ही क्या बोलते हैं, collapsibility. It is denoted by CP. वही लिखे हैं कि कोलैप्स पोटेंशियल को सीपी से सूचित करते हैं। अब देखिए नोट में लिखे हैं कोलैप्स पोटेंशियल जो परसेंटेज में है उसका कुछ वैल्यू है, उस पर उस वैल्यू पर इफेक्ट ऑन स्ट्रक्चर क्या होगा उसके बारे में यहाँ कुछ रिजल्ट लिखे हैं। उस रिजल्ट को आपको क्या करना है, याद रखना है। अगर जो सीपी का मान जीरो से वन के बीच में रहता है तो इफेक्ट ऑन स्ट्रक्चर क्या होगा, नो ट्रबल। अगर जो वन से फाइव के बीच में रहता है तो मॉडरेट होगा। अगर जो फाइव से टेन के बीच में रहेगा तो ट्रबल होगा। अगर जो टेन से ट्वेंटी के बीच रहा तो वो सेवर ट्रबल रहेगा। अगर जो ग्रेटर देन ट्वेंटी रहा तो इसका वेरी सेवर ट्रबल होगा। ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं स्टॉप करते हैं। इसके बाद जो क्या है आपका सॉइल मैकेनिक्स का तीसरा मॉड्यूल जो क्या था, index property and its determination, वो आज समाप्त होता है। यह जो चैप्टर था थोड़ा लॉन्ग था, तो पेशेंस बनाकर इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ना है। अगर जो फिर भी आपको कहीं दिक्कत होता हो तो आप मेरे ईमेल आईडी जो अबाउट में दिया गया ईमेल आईडी है उस पर मैसेज कीजिए, या तो फिर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमको बताइए आपका क्या डाउट है, उस डाउट को हम दूर करने की कोशिश करेंगे। Thank you दोस्तों। अगर जो मेरा वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो, कुछ बेनिफिट आपको हो रहा हो, तो मेरा चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें, जितना भी हो मैक्सिमम लाइक और इसको शेयर करें। Thank you दोस्तों।